हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल AbhyastAcademy पर। हमने हमारे पिछले दो वीडियो के माध्यम से छत्तीसगढ़ Food inspector भर्ती परीक्षा की परीक्षा प्रणाली, syllabus, ऑनलाइन आवेदन, चयन प्रक्रिया, इसके अलावा Food inspector कैसे बने, Food inspector का पद आखिर होता क्या है, पोस्टिंग कहाँ होती है, इसके अलावा क्या-क्या कार्य करने पड़ते हैं, सभी पहलुओं की जानकारी आप तक पहुँचाए थे। अगर आप अभी तक वे वीडियो नहीं देख पाए हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है, आप वहां से देखकर सभी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। हमारे चैनल के माध्यम से छत्तीसगढ़ Food inspector की तैयारी हेतु वीडियो क्लास आपके लिए लाएंगे, लेकिन उससे पहले पिछले वर्ष परीक्षाओं में प्रश्न कैसे आए थे ये जान लीजिए, जिससे आप परीक्षा की प्रकृति और प्रश्नों के पैटर्न को अच्छे समझकर अच्छी रणनीति के साथ सही दिशा में तैयारी कर सकें। इसी उद्देश्य से आज के वीडियो के जरिए हम 26 फरवरी 2017 को हुए Food inspector भर्ती परीक्षा के सामान्य ज्ञान के पूरे 120 प्रश्नों को उत्तर सहित आपके लिए लाए हैं, जो आपके लिए काफ़ी फायदेमंद होने वाली है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे हमारे आने वाले सभी वीडियोस की notification सबसे पहले आप तक पहुंच सके। अगर आप सुपरवाइजर परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो हमने परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण 1000 प्रश्नोत्तर एकत्र किए हैं, जो आपकी परीक्षा के लिए बहुत काम आने वाली है। अगर आप पीडीएफ प्राप्त करना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिए गए नंबर से आप कांटेक्ट कर सकते हैं। प्रश्न पहला है, इस राज्य के निम्नलिखित में से किस स्थान पर प्रतिवर्ष प्रसिद्ध चक्रधर समारोह आयोजित किया जाता है? इसका उत्तर है ऑप्शन सी रायगढ़ में। अगला देखिएगा, विटामिन जो रक्त स्कंदन के लिए उत्तरदायी हैं, इसके लिए चार ऑप्शन दिया गया है। ऑप्शन पहला है विटामिन ए तथा डी, ऑप्शन दूसरा है विटामिन के तथा सी, तीसरा है विटामिन के और चौथा है केवल विटामिन सी। सही कथन आपको चुनना है, इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन सी केवल तीन, यानी कि केवल विटामिन के। अगला देखिएगा, प्रसिद्ध गायत्री मंत्र निम्नलिखित में से किस वेद में संकलित है? इसका उत्तर है ऑप्शन ए ऋग्वेद में। प्रश्न चौथा देखिए, निर्धनता किस प्रकार की समस्या है? इसका उत्तर है ऑप्शन सी बहुआयामी। पांचवा प्रश्न, वर्ष 2001 से 2011 की अवधि में भारत की जनसंख्या की औसत वार्षिक वृद्धि दर क्या थी? इसका उत्तर आएगा ऑप्शन बी 1.64%। अगला देखिएगा, प्रेरी प्रदेश, ध्यान दीजिएगा, प्रेरी प्रदेश किस फसल की खेती के लिए प्रसिद्ध है? इसका उत्तर है ऑप्शन सी गेहूं के लिए। प्रश्न सातवां है, प्लास्टिक कप एवं प्लेट को प्रतिबंधित करने वाला प्रथम देश कौन है? इसका उत्तर है ऑप्शन ए फ्रांस। आठवां प्रश्न है, निम्न में से किस स्मार्ट सिटी के विकास में जापान सहयोग करेगा? इसका उत्तर आएगा ऑप्शन डी अहमदाबाद के। अगला देखिएगा, तेरह फरवरी को निम्न में से किस दिवस के रूप में मनाया जाता है? इसका उत्तर है ऑप्शन बी, विश्व रेडियो दिवस। अगला प्रश्न, किसी राज्य में भ्रष्टाचार नियंत्रण अधिनियम के अंतर्गत मंत्रियों के विरुद्ध अभियोजन की स्वीकृति दे सकता है? इसका उत्तर आएगा ऑप्शन बी, राज्यपाल। हम प्रश्नों के डिटेल में नहीं जाएंगे क्योंकि हमारा उद्देश्य आपको पिछले वर्ष आए प्रश्नों से अवगत कराना है, जिससे आप परीक्षा में आए प्रश्नों के पैटर्नों को समझकर अपनी तैयारी को आगे बढ़ा सकें। अगला प्रश्न देखिएगा, वर्तमान की सबसे महत्वपूर्ण आर्थिक घटना क्या है? इसका उत्तर है ऑप्शन ए, बड़े मूल्यों के नोटों का विमुद्रीकरण। अगला देखिएगा, कौन सी रेखा अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा यानी कि इंटरनेशनल डेट लाइन कहलाती है? इसका उत्तर है ऑप्शन ए, एक सौ अस्सी अंश। अगला देखिए, निम्नलिखित में से किस स्थान पर गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम प्रवचन दिया था? इसका उत्तर आएगा ऑप्शन सी, सारनाथ में। अगला महत्वपूर्ण प्रश्न है, प्रति व्यक्ति आय का सूत्र क्या है? इसका उत्तर आएगा ऑप्शन बी, प्रति व्यक्ति आय बराबर विशुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद एन एन पी आब्लिक जनसंख्या। प्रश्न पंद्रह है, I F A shield प्रतियोगिता निम्न में से किस खेल के लिए आयोजित की जाती है? इसका उत्तर है ऑप्शन सी, फुटबॉल के लिए। अगला देखिएगा, भारत सरकार का क्षेत्रीय संपर्क योजना का उद्देश्य है। इसका उत्तर है ऑप्शन सी, भारत के छोटे हवाई पत्तनों को जोड़ना। अगला प्रश्न, जननांग की संक्रमण यानी कि डेमोग्राफिक ट्रांजिशन की कौन सी अवस्था जनसंख्या में तीव्र वृद्धि को बतलाती है? इसका उत्तर है ऑप्शन बी, द्वितीय अवस्था। अगला देखिएगा, ऊष्मा के विषय में सत्य कथन चयनित कीजिए। पहला है, ऊष्मा ऊर्जा का एक रूप है। दूसरा, ऊष्मा विद्युत चुंबकीय विकिरण का एक प्रकार है। तीसरा, ऊष्मा कृष्ण वस्तु द्वारा अवशोषित होती है। चौथा है, द्रवों में ऊष्मा संचालन द्वारा प्रवाहित होती है। इसके लिए कोड दिया गया है ऑप्शन ए एक व चार, ऑप्शन बी दो और चार, ऑप्शन सी एक और तीन और ऑप्शन डी दिया है एक दो तीन। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी कथन एक और तीन। अगला महत्वपूर्ण प्रश्न है, केंद्रीय आर्थिक सर्वेक्षण के अनुसार इस राज्य की अपेक्षा निम्नलिखित में से किस राज्य की बेरोजगारी अधिक है? इसका उत्तर है ऑप्शन डी उपरोक्त सब यानी कि महाराष्ट्र, पंजाब और मध्य प्रदेश की। अगला देखिएगा, किस चट्टान को प्राथमिक चट्टान कहा जाता है? इसका उत्तर है ऑप्शन ए आग्नेय चट्टान को। अगला देखिएगा, निम्न में से निम्न में कौन सा देश ब्रिक्स का सदस्य नहीं है? इसका उत्तर आएगा ऑप्शन डी जर्मनी। बाकी ब्राजील, रसिया और चाइना ये तीनों ब्रिक्स के सदस्य हैं। अगला देखिए, कौन सा बैंक भारत का केंद्रीय बैंक है? इसका उत्तर है ऑप्शन ए भारतीय रिजर्व बैंक यानी कि आरबीआई। अगला महत्वपूर्ण प्रश्न है, सूची वन को सूची टू से सुमेलित कर सही उत्तर निम्न कोड में प्रयोग करते हुए चयनित कीजिए। इसका उत्तर आएगा ऑप्शन डी दो चार एक तीन। प्रश्न में समझिएगा, दो चार एक तीन यानी ऑप्शन ए का हो जाएगा दूसरा, ऑप्शन बी का हो जाएगा चौथा, ऑप्शन सी का होगा पहला और ऑप्शन डी का होगा ऑप्शन तीसरा। अगला प्रश्न, गल्फ स्ट्रीम किस महासागर में है? इसका उत्तर है ऑप्शन डी अटलांटिक में। अगला देखिएगा, मानव शरीर का सामान्य तापक्रम केल्विन स्केल में होता है। इसका उत्तर है ऑप्शन डी 310 केल्विन। अगला देखिएगा, प्रसिद्ध क्रांतिकारी सूर्य सेन निम्नलिखित में से किस घटना से संबंधित थे? इसका उत्तर है ऑप्शन डी चिटगांव शस्त्रागार पर छापा। अगला महत्वपूर्ण प्रश्न है, ध्यान समझिएगा, सूची वन को सूची टू से सुमेलित कर निम्न कोडों की सहायता से सही उत्तर चयनित कीजिएगा। इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए चार एक दो तीन। प्रश्न में समझिएगा, ऑप्शन का ए का हो जाएगा चार, ऑप्शन बी का होगा एक, ऑप्शन सी का होगा दो और ऑप्शन डी का हो जाएगा ऑप्शन थ्री। अगला देखिएगा, इस राज्य ने अपना पहला रणजी ट्रॉफी मैच किस राज्य के साथ खेला है? इसका उत्तर है ऑप्शन बी त्रिपुरा के साथ। अगला देखिएगा, निम्नलिखित में से किसने 1913 में संयुक्त राज्य अमेरिका में गदर पार्टी का गठन किया था? इसका उत्तर है ऑप्शन बी लाला हरदयाल ने। प्रश्न तीसवां है, निम्नलिखित में से क्या सही नहीं है? आप चारों ऑप्शन को पढ़ लीजिएगा। इसका उत्तर आएगा ऑप्शन डी राष्ट्रपति किसी एक सदन को संबोधित एवं संदेश भेज नहीं सकता, ये ऑप्शन सही नहीं है। अगला देखिएगा, दीपेश सिन्हा किस खेल के खिलाड़ी हैं? इसका उत्तर है ऑप्शन बी वॉलीबॉल के। अगला देखिएगा, नौवीं अनुसूची में सम्मिलित किसी विषय को किन आधारों पर सर्वोच्च न्यायालय में न्यायिक पुनर्विलोकन के लिए चुनौती दी जा सकती है? पहला ऑप्शन है भूमि सुधार अधिनियम, दूसरा है आधारभूत ढांचा, तीसरा है मौलिक अधिकार और चौथा है निर्देशक तत्व। इसके चार ऑप्शन दिए गए हैं। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी दो एवं तीन। अगला प्रश्न है, विजयनगर साम्राज्य के पतन का प्रमुख कारण निम्नलिखित में से कौन सी घटना थी? इसका उत्तर है ऑप्शन डी तालीकोटा का युद्ध। अगला देखिएगा, इस राज्य का निम्नलिखित में से कौन सा शहर चौराहों का नगर के नाम से जाना जाता है? इसका उत्तर है ऑप्शन डी जगदलपुर। अगला देखिए, ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त करने वाली प्रथम महिला निम्न में से कौन है? इसका उत्तर है ऑप्शन ए आशापूर्णा देवी। अगला देखिएगा, पूनाराम निषाद किस शैली में पनवाई पंडवानी गायन करते थे? इसका उत्तर है ऑप्शन ए वेदमती शैली में। प्रश्न सैंतीसवां है, इस राज्य का प्रथम मराठा शासक निम्नलिखित में से कौन था? इसका उत्तर है ऑप्शन ए बिंबाजी भोसले। अगला महत्वपूर्ण प्रश्न है, बार बार परीक्षा में पूछा गया है, प्रयाग प्रशस्ति में निम्नलिखित में से किस गुप्त सम्राट की उपलब्धियों को उत्कीर्णित किया गया है? इसका उत्तर है ऑप्शन बी समुद्रगुप्त की। अगला देखिएगा, यदि दो दर्पणों के मध्य साठ अंश का कोण हो तो प्रतिबिंबों की संख्या होगी। इसका उत्तर है ऑप्शन बी तीन। चालीसवां प्रश्न, किन्हीं अपरिहार्य परिस्थितियों के कारण संसद उपराष्ट्रपति का निर्वाचन न कर सकी तब क्या होगा? इसका उत्तर है ऑप्शन बी वर्तमान उपराष्ट्रपति उसके उत्तराधिकारी के पद ग्रहण करने तक पद पर कार्य करेगा। अगला देखिएगा, दक्षिण भारत के चोल शासकों ने निम्नलिखित में से किस मंदिर का निर्माण किया था? इसका उत्तर है ऑप्शन डी तंजौर के बृहदेश्वर मंदिर का। अगला प्रश्न है, सकल घरेलू उत्पाद का सूत्र इनमें से कौन सा है? इसका उत्तर है ऑप्शन ए सकल घरेलू उत्पाद बराबर विशुद्ध घरेलू उत्पाद प्लस मूल्य ह्रास। तिरालीसवां प्रश्न, न्यू मोर द्वीप किन दो देश की सीमा पर स्थित है? इसका उत्तर है ऑप्शन बी भारत और बांग्लादेश। अगला प्रश्न देखिएगा, किन परिस्थितियों में राज्यपाल अपने स्वविवेकी शक्तियों का प्रयोग कर सकता है? इसके लिए ऑप्शन दिए गए हैं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी DEFA। प्रश्न में समझिएगा DEF और इसका अगला ऑप्शन है ए। इन चारों परिस्थितियों में राज्यपाल अपने स्वविवेकी शक्तियों का प्रयोग कर सकता है। पैंतालीसवां प्रश्न है, वाणिज्यिक और औद्योगिक एकाधिकार, गुट और न्यास व्यापार संघ, औद्योगिक एवं श्रम विवाद विषय संविधान में किस सूची में सम्मिलित किए गए हैं? इसका उत्तर है ऑप्शन सी समवर्ती सूची में। अगला देखिएगा, निम्नलिखित में से किनके बीच हल्दी घाटी का प्रसिद्ध युद्ध लड़ा गया था? इसका उत्तर है ऑप्शन ए राणा प्रताप और राजा मानसिंह के बीच। अगला देखिएगा, सौर सुजला योजना का मुख्य उद्देश्य है। इसका उत्तर है ऑप्शन ए सिंचाई के लिए सौर पंपों को प्रदान करना। अगला देखिएगा, सामाजिक विकास से किसका संबंध है? ध्यान दीजिएगा, सामाजिक विकास से किसका संबंध है? इसका उत्तर है ऑप्शन सी शिक्षा की गुणवत्ता से। प्रश्न उनचासवां, वर्ष 2016-17 के आर्थिक सर्वेक्षण के अनुसार भारत की औद्योगिक वृद्धि दर क्या है? इसका उत्तर है ऑप्शन सी 5.2%। अगला देखिएगा, यदि लोकसभा किसी एक मंत्री के विरुद्ध प्रस्ताव पारित कर देती है तो क्या होगा? इसका उत्तर है ऑप्शन बी मंत्रिपरिषद भंग हो जाएगी। अगला प्रश्न है, विश्व की सबसे लंबी भ्रंश घाटी कहाँ स्थित है? इसका उत्तर है ऑप्शन ए पूर्वी अफ्रीका में। अगला महत्वपूर्ण प्रश्न है, हिंदू कैलेंडर के निम्नलिखित में से किस माह की पूर्णिमा को इस राज्य में प्रतिवर्ष राजीव महाकुंभ कल्प का प्रारंभ होता है? इसका उत्तर है ऑप्शन सी माघ माह में। अगला प्रश्न देखिएगा, किस विषय में स्पीकर सदन में प्रथमतः मत देता है? इसका उत्तर है ऑप्शन बी स्वयं के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव पर। अगला प्रश्न, 26 जून 1975 को घोषित आंतरिक आपात के संदर्भ में निम्नांकित घटनाओं को क्रम से रखिए। इसका उत्तर है ऑप्शन सी 3 4 1 2। प्रश्न में समझिएगा, 3 4 1 2 यानी कि 3 पहला आएगा, फिर 4 आएगा, फिर 1 आएगा, फिर दूसरा आएगा। अगला महत्वपूर्ण प्रश्न है, सूची 1 को सूची 2 से सुमेलित कर निम्न कोड की सहायता से सही उत्तर चयनित कीजिए। इसका उत्तर है ऑप्शन सी 3 4 1 2। प्रश्न में समझिएगा, 3 4 1 2 यानी कि ए का हो जाएगा आपका 3, बी का हो जाएगा 4 और सी का हो जाएगा 1 और डी का होगा ऑप्शन 2। अगला प्रश्न, 2016 के ओलंपिक खेलों में सम्मिलित खेलों की संख्या निम्न में से कितनी है? ये उस समय का प्रश्न है 2017 का, इसलिए 16 का पूछा गया है। इसका उत्तर है ऑप्शन बी 28। अगला देखिएगा, इस वर्ष के मधुकर खेल स्मृति पत्रकारिता पुरस्कार हेतु किसे नामित किया गया है? इसका उत्तर है ऑप्शन सी समीर शुक्ला को। अगला प्रश्न है, स्पेन एवं मोरक्को के मध्य कौन सा जलडमरू मध्य स्थित है? इसका उत्तर है ऑप्शन बी जिब्राल्टर जलडमरू मध्य। अगला देखिएगा, काठियावाड़ प्रायद्वीप किस राज्य में स्थित है? इसका उत्तर है ऑप्शन सी गुजरात में। अगला प्रश्न है, 2016 में विश्व स्वास्थ्य संगठन ने किस देश को मलेरिया मुक्त राष्ट्र के रूप में प्रमाणित किया? इसका उत्तर है ऑप्शन सी श्रीलंका को। अगला प्रश्न है, ध्यान से देखिएगा, निम्न कथनों में कौन सा कथन सत्य है? इसके लिए ऑप्शन दिए गए हैं चार ऑप्शन, इसका कोड दिया गया है। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन सी बी और सी। प्रश्न में समझिएगा, ऑप्शन बी और सी ये दोनों सत्य है। अगला प्रश्न, यदि कोई व्यक्ति लोकसभा और राज्य विधानसभा के लिए एक साथ निर्वाचित हो जाता है और चौदह दिनों के भीतर वह राज्य विधानसभा से त्यागपत्र नहीं देता है तो क्या होगा? इसका उत्तर है ऑप्शन ए, लोकसभा में उसका स्थान रिक्त हो जाएगा। अगला प्रश्न, विश्व की सर्वाधिक अभिनव कंपनी को 2016 की फोर्ब्स की सूची में प्रथम स्थान किस कंपनी को मिला? इसका उत्तर है ऑप्शन डी टेस्ला मोटर्स को। अगला प्रश्न है, इस राज्य में सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान बच्चों के एक संगठन वानर सेना के संस्थापक निम्नलिखित में से कौन थे? इसका उत्तर ऑप्शन बी बलिराम दुबे। अगला प्रश्न देखिएगा, निम्न में से कौन 2017 में सोमालिया के नए राष्ट्रपति चुने गए हैं? इसका उत्तर है ऑप्शन सी मोहम्मद अब्दुल्लाही मोहम्मद। अगला प्रश्न, संविधान के अनुच्छेद पंद्रह एक के विषय में क्या सही नहीं है? इसका उत्तर है ऑप्शन ए, यह समस्त नागरिकों को राज्य और अन्य संस्थाओं के विरुद्ध संरक्षण प्रदान करता है। ये ऑप्शन सही नहीं है, बाकी ऑप्शन सही है। अगला देखिएगा, विपिन रावत निम्न में से कौन है? ये उस समय का प्रश्न है। इसका उत्तर आएगा ऑप्शन ए सत्ताईसवें थल सेना अध्यक्ष। अगला देखिएगा, 2018 के एशियाई खेलों का आयोजक देश निम्न में से कौन है? इसका उत्तर है ऑप्शन सी इंडोनेशिया। अगला प्रश्न देखिए, पाओलो जेंटिलोनी निम्न में से क्या है? इसका उत्तर है ऑप्शन ए इटली के प्रधानमंत्री। अगला प्रश्न, निम्न धातुओं को वैद्युत चालक के घटते क्रम में व्यवस्थित कीजिए। इसका उत्तर आएगा ऑप्शन ए रजत, तांबा, एल्यूमिनियम और लोहा। प्रश्नों की संख्या अधिक है इसलिए हम गहराई में नहीं जा रहे हैं, आपको प्रश्नों के पैटर्न को समझकर इसी के अनुसार आपको तैयारी करनी है। अगला प्रश्न देखिएगा, टकम पारियो निम्न में से किस राज्य की राजनीति से संबंधित है? इसका उत्तर है ऑप्शन सी अरुणाचल प्रदेश से। अगला प्रश्न, सेलवा नामक वन कहाँ पाया जाता है? इसका उत्तर है ऑप्शन बी अमेजन बेसिन में। पीडीएफ डेली जी के करंट अपडेट्स और नोट्स के लिए आप हमारे Telegram चैनल और WhatsApp ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगला देखिएगा, ऑस्ट्रेलिया ओपन टेनिस चैंपियनशिप 2017 में पुरुष एकल खिताब के विजेता निम्न में से कौन है? इसका उत्तर है ऑप्शन बी रोजर फेडरर। अगला देखिएगा, निम्नलिखित में से किस दिल्ली सुल्तान ने आगरा नगर की स्थापना की? इसका उत्तर है ऑप्शन बी सिकंदर लोदी ने। अगला प्रश्न, किस ग्रह के चारों ओर वलय यानी कि छल्ला नजर आता है? इसका उत्तर है ऑप्शन बी शनि के।
अगला प्रश्न, औद्योगिक नीति एवं संवर्धन विभाग और विश्व बैंक द्वारा दिए गए रैंकिंग के अनुसार भारत में छत्तीसगढ़ को व्यापार करने में आसानी के लिए कौन सा रैंक दिया गया है? ये उस समय का प्रश्न है। इसका उत्तर है ऑप्शन सी, चौथा रैंक। अगला प्रश्न, सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? इसका उत्तर है ऑप्शन बी, न्यायमूर्ति कुलदीप। अगला देखिएगा, ढोलकर क्षेत्र जो हाल ही में समाचार में था किससे संबंधित नहीं है? इसका उत्तर है ऑप्शन सी, नारायणपुर जिला से। अगला प्रश्न, निम्न में से किसने 2016 में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के गवर्नर का पद संभाला? इसका उत्तर है option D, doctor Urjit R Patel ने। अगला देखिएगा, इस राज्य के निम्नलिखित में से किस स्थान में अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में विद्रोह नहीं हुआ? इसका उत्तर है ऑप्शन डी, रायपुर में। अगला प्रश्न, कौन सा देश भूमध्य सागरीय जलवायु से प्रभावित है? इसका उत्तर है ऑप्शन ए, इटली। अगला देखिएगा, वर्ष दो हज़ार सत्रह अठारह के भारत के बजट में महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार योजना के अंतर्गत कितनी राशि का आवंटन किया गया? इसका उत्तर है ऑप्शन बी, अड़तालीस हजार करोड़ रुपए का। अगला देखिएगा, निम्न के मध्य कौन सी विद्युत चुंबकीय विकिरण की तरंग दैर्ध्य सर्वाधिक है? इसका उत्तर है ऑप्शन बी, बैगनी प्रकाश की। अगला देखिए, भारत का पूर्वी घाट किस प्रकार का पर्वत है? इसका उत्तर है ऑप्शन डी, अवशिष्ट पर्वत। प्रश्न पचासीवा है, निम्न धातुओं को भूपर्पटी में प्राप्ति के आधार पर घटते क्रम में व्यवस्थित कीजिए। इसका उत्तर आएगा ऑप्शन सी, ध्यान दीजिएगा option C A C B D E. प्रश्न में समझते हैं, A C B D E, A C B D E, ये क्रम रहेगा इसका। अगला प्रश्न, दर सोलह में विश्व के सबसे लंबी रेल सुरंग निम्न में से किस देश में रेल सेवाओं के लिए खोली गई? इसका उत्तर है ऑप्शन सी, स्विट्जरलैंड में। अगला देखिएगा, भारत ने दर सोलह में निम्न में से किस देश के साथ लेमोआ पर हस्ताक्षर किए हैं? इसका उत्तर है ऑप्शन ए, यूएस के साथ। अगला देखिए, अगला प्रश्न, वर्ष दो हज़ार ग्यारह में भारत की जनसंख्या क्या थी? इसका उत्तर है ऑप्शन बी, एक सौ इक्कीस पॉइंट जीरो टू करोड़। अगला देखिएगा, वर्ष दो हज़ार सोलह सत्रह में कौन सी पंचवर्षीय योजना पूर्ण हुई? इसका उत्तर है ऑप्शन बी, बारहवीं पंचवर्षीय योजना। प्रश्न नब्बे है, किस प्रकार के पर्वत का निर्माण छिछले समुद्र में हुआ करता है? इसका उत्तर है ऑप्शन सी, मोरदार पर्वत का। इक्यानवे प्रश्न, दो हज़ार सोलह में राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार प्राप्त करने वाले जीतू राय किस खेल से संबंधित है? इसका उत्तर है ऑप्शन डी, शूटिंग से। प्रश्न बयानवे है, राष्ट्रीय भूभौतिकी संस्थान द्वारा प्रस्तुत सर्वेक्षण के अनुसार निम्नलिखित में से किसका भंडार संभवतः रायगढ़ में है? इसका उत्तर है ऑप्शन बी, यूरेनियम का। अगला देखिएगा, आपको सुमेलित करना है संविधान के भाग और प्रावधान का। इसका उत्तर है ऑप्शन डी, इनमें से कोई नहीं।
अगला देखिए, चूना पत्थर रूपांतरित होकर कौन सा पत्थर बनता है? इसका उत्तर है ऑप्शन ए संगमरमर। प्रश्न पंचानवे है, सातवीं शताब्दी ईस्वी में जब चीनी यात्री ह्वेनसांग ने श्रीपुर अथवा सिरपुर की यात्रा की थी, उस समय इस राज्य का शासक निम्नलिखित में से कौन था? इसका उत्तर है ऑप्शन सी महाशिवगुप्त। अगला देखिएगा प्रश्न छियानवे, भारतीय अर्थव्यवस्था के किस क्षेत्र में खनन एवं उत्खनन को शामिल किया जाता है? इसका उत्तर है ऑप्शन ए प्राथमिक क्षेत्र में। प्रश्न संतानवे है, राज्य विधानसभाओं को विघटित करने के विषय में किसने पुनर्विचार हेतु कहा था? इसका उत्तर है ऑप्शन ए। प्रश्न संतानवे है, राज्य विधानसभाओं को विघटित करने के विषय में किसने पुनर्विचार हेतु कहा था? इसका उत्तर है ऑप्शन ए बी डी जत्ती ने मोरारजी देसाई से कहा था। अगला देखिएगा, भारत में कृषि संबंधित क्षेत्र कौन सी है? इसका उत्तर है ऑप्शन डी उपरोक्त सब, यानी कि पशुपालन, वानिकी और मत्स्य पालन, ये तीनों कृषि संबंधित क्षेत्र में आते हैं। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किस वर्ष में नागपुर राज्य के साथ इस राज्य को ब्रिटिश साम्राज्य में सम्मिलित किया गया? इसका उत्तर है ऑप्शन सी अठारह सौ चौवन ईस्वी में। अगला देखिएगा प्रश्न सौवां प्रश्न है, गारो खासी और जयंतिया पर्वत किस राज्य में? ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। इसका उत्तर है ऑप्शन ए मेघालय में। प्रश्न 101 है, मान लीजिए एक राज्य विधान परिषद की सदस्य संख्या 60 है, तब विभिन्न संवर्गों से कितने सदस्य निर्वाचित ऑब्लिक नामित किए जाएंगे? इसमें ए से लेकर ए से लेकर जे तक ध्यान दीजिएगा, ए से लेकर जे तक ऑप्शन दिए गए हैं। इसका सही उत्तर आएगा option D B C E H I. आप प्रश्न मिला लीजिएगा। अगला प्रश्न, भारत संघ में संविलय हेतु सरदार पटेल ने निम्नलिखित में से किस राजकुमारी राज्य के विरुद्ध पुलिस कार्रवाई की? इसका उत्तर है ऑप्शन बी हैदराबाद। अगला देखिएगा, निम्नलिखित में से किस स्थान पर बमनी वजीर महमूद गवान ने कॉलेज स्थापित किया था? इसका उत्तर है ऑप्शन सी बीदर में। अगला देखिए, टाइम पत्रिका ने 2016 के लिए निम्न में से किसे पर्सन ऑफ द ईयर चुना? इसका उत्तर है ऑप्शन ए डोनाल्ड ट्रंप को। एक सौ पांचवा प्रश्न है, सूची वन को सूची टू से सुमेलित कर निम्न कोडों की सहायता से सही उत्तर चयन करना है आपको। एक तरफ प्रक्रम दिया है, दूसरी तरफ प्राप्त पदार्थ दिया गया, इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी। ध्यान दीजिएगा ऑप्शन डी चार तीन दो एक। प्रश्न में समझिएगा, चार तीन दो एक, ए का हो जाएगा चार, बी का होगा तीन, सी का होगा दो और बहुलीकरण का हो जाएगा नायलॉन ऑप्शन एक। एक सौ छह प्रश्न है, साहित्य के लिए दो हज़ार सोलह का नोबेल पुरस्कार निम्न में से किसे दिया गया? इसका उत्तर है ऑप्शन सी बॉब डिलन को। अगला देखिएगा, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने निम्नलिखित में से किस अधिवेशन में असहयोग आंदोलन के संबंध में अंतिम निर्णय लिया गया? इसका उत्तर है ऑप्शन सी नागपुर। अगला देखिए एक सौ आठ नंबर का प्रश्न है, इस राज्य के कलचुरी शासक राज सिंह के दरबारी कवि गोपाल मिश्र ने निम्नलिखित में से किस ग्रंथ की रचना की? इसका उत्तर है ऑप्शन बी खूब तमाशा, बहुत ही प्रसिद्ध है। अगला देखिए, उचित संबंध जोड़ना है आपको, इसके लिए चार ऑप्शन दिए गए हैं। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी तीन दो चार एक, ध्यान दीजिएगा प्रश्न में समझिएगा, तीन दो चार एक यानी ऑप्शन ए का हो जाएगा आपका तीन, ऑप्शन बी का होगा दो, ऑप्शन सी का चार और ऑप्शन डी का एक हो जाएगा। एक सौ दस नंबर का प्रश्न है, सभी प्रोटीनों में निम्न में से कौन से तत्व उपस्थित रहते हैं? इसका उत्तर है option B carbon, hydrogen, nitrogen और ऑक्सीजन। अगला देखिएगा, हाफ ए लाइफ नामक उपन्यास के लेखक निम्न में से कौन है? इसका उत्तर हो जाएगा option A V S Naipaul. अगला देखिए, जल के एक बूंद का आयतन दो सौ सत्तर के पर जीरो पॉइंट जीरो वन अट्ठारह मिलीलीटर है। जल के एक बूंद में जल के अणुओं की संख्या, इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए। अगला देखिएगा, जब कांग्रेस द्वारा सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रारंभ किया गया उस समय भारत का वायसराय निम्नलिखित में से कौन था? इसका उत्तर है ऑप्शन ए लॉर्ड इरविन। अगला प्रश्न, शिवाजी की प्रशासनिक व्यवस्था में निम्नलिखित में से कौन अधिकारी विदेशी मामलों का प्रभारी था? इसका उत्तर है ऑप्शन सी सुमंत। अगला देखिएगा, उन्नीस सौ बीस ईस्वी में महात्मा गांधी के इस राज्य में प्रथम आगमन के समय उनके साथ निम्नलिखित में से कौन थे? इसका उत्तर है ऑप्शन ए मौलाना शौकत अली। एक सौ सोलह नंबर का प्रश्न है, एंटीजन एक पदार्थ है जो, इसका उत्तर आएगा ऑप्शन सी प्रतिरोधक क्षमता को त्वरित करता है। अगला देखिएगा, निम्न में से किसे आत्मकथा लिखने के लिए सरस्वती सम्मान प्राप्त हुआ है? इसका उत्तर है ऑप्शन सी पद्मा सचदेव को। ये उस समय का प्रश्न है। अगला देखिएगा, प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना में निम्न में से किसका मुफ्त वितरण किया जाता है? इसका उत्तर है ऑप्शन बी एलपीजी का। अगला प्रश्न है, उन्नीस सौ पाँच में गोपाल कृष्ण गोखले द्वारा निम्नलिखित में से कौन सा संगठन स्थापित किया गया? इसका उत्तर है option D servants of India society. एक सौ बीसवां प्रश्न है, ग्रामीण विकास के साथ कौन सी योजना संबंधित नहीं है? इसका उत्तर है ऑप्शन सी प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना। दोस्तों, इस वीडियो के जरिए हमने पूरे आपके एक सौ बीस प्रश्न जो सामान्य ज्ञान वाले सेक्शन से आए थे पूरे उत्तर सहित कंप्लीट किए हैं, जो आपके परीक्षा के दृष्टिकोण से काफ़ी उपयोगी साबित होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। जय हिंद दोस्तों।